मैं आप लोगों को ये बताना चाहूँगा कि phytocelllife बिजनेस में सफलता प्राप्त करने के लिए सबसे महत्वपूर्ण है शो द प्लान, यानी मार्केटिंग प्लान दिखाना होगा। जब तक आप स्वयं अपना मार्केटिंग प्लान नहीं दिखाते हैं तब तक आप अपलाइन के ही बिजनेस में हैं। समझिएगा इस बात को कि अगर आप खुद प्लान नहीं दिखा रहे हैं तो आप अपलाइन के ही बिजनेस में हैं। जैसे ही आप अपना प्लान दिखाना शुरू कर देते हैं तभी से यह बिजनेस आपका हो जाता है। जितनी जल्दी आप प्लान दिखाना प्रारंभ करेंगे उतनी ही जल्दी आपका बिजनेस शुरू होगा। जितने ज्यादा प्लान दिखाएंगे उतनी जल्दी आप अपने लक्ष्य को प्राप्त कर लेंगे। तो अगर आप अपने लक्ष्य को प्राप्त करना चाहते हैं तो आपको खुद से प्लान दिखाना होगा। हो सकता है कि प्रारंभ में आपको प्लान दिखाने में झिझक हो, लेकिन जैसे ही आप प्लान दिखाना शुरू करेंगे आपकी झिझक अपने आप समाप्त हो जाएगी। यह मत सोचिए कि मैं तभी प्लान दिखाना शुरू करूंगा जब सबसे बढ़िया प्लान दिखा पाऊंगा, बल्कि सत्यता तो यह है कि जब आप प्लान दिखाना शुरू करेंगे तभी बढ़िया से बढ़िया प्लान दिखा पाएंगे। याद रखिए, जितना ज्यादा प्लान दिखाएंगे उतना बड़ा व्यापार आपका होगा। जैसे मुझे तैरने नहीं आता तो मुझे तैरना सीखना है तो पानी में उतरना ही पड़ेगा। अगर मैं यह कहूं कि मैं जब तैरना सीख जाऊंगा तब पानी में उतरूंगा, तो उससे उससे पहले हम पानी में नहीं जाएंगे, तो दुनिया की कोई भी ताकत मुझे तैरना नहीं सिखा सकती। ये बात आप लोगों को स्वीकार करना होगा या समझ रहे होंगे कि बिना पानी में मुझे गए हम तैरना नहीं सीख सकते। उसी तरीके से बिना प्लान दिखाए, बिना उसमें हमें इंटर किए हम निश्चित रूप से प्लान दिखाना नहीं शुरू कर सकते, बेस्ट प्लानर नहीं बन सकते। इसी तरीके से आप प्लान सिखाना आपको जरूरी है, आपको प्लान तो दिखाना ही पड़ेगा। अपना प्लान स्वयं दिखाइए, आपसे बढ़िया कोई प्लान नहीं दिखा सकता। कहेंगे ऐसा कैसे? बिल्कुल सही बात है, क्योंकि जिस व्यक्ति को आप प्लान दिखा रहे हैं उसे तो कुछ भी मालूम नहीं है ना, फिर संकोच किस बात का? फिर आप क्यों ऐसा परेशान हो रहे हैं कि अरे वो हमसे ज्यादा, अरे वो आपसे तो ज्यादा जानता ही नहीं है phytocelllife के बारे में। तो ध्यान रहे, सिर्फ प्लान दिखाना ही हमारा काम नहीं है, बल्कि प्रोडक्ट का डेमोन्स्ट्रेशन करना, उसके बारे में बताना, उसको ज्वाइन करा करके उसको पर डे जूम मीटिंग में लाना, ये सारा भी काम, उसको इनविटेशन करना, ये भी सिखाना, ये सारा काम आप ही का है। ये सब आपको ही करना होगा।
देखिए, ये जो व्यवसाय है यह लोगों का व्यवसाय है, इसलिए थोड़ी सी टेक्निक सीखना होगा, थोड़ी सी जानकारी आपको रखना होगा ताकि आपका काम आसान हो जाता है। जब आप टेक्निक सीख जाएंगे, चीजों को समझ जाएंगे, तो सामने वाला व्यक्ति आसानी से इस चीज को समझ समझ पाता है। तो आप किसी को समझाने के लिए थोड़ी सी टेक्निक्स का इस्तेमाल करेंगे, थोड़ी सी जानकारी का इस्तेमाल करेंगे, वो आपको थोड़ा-थोड़ा धीरे-धीरे सीखना है। इसके लिए सबसे बड़ी बात क्या है, आपको अपनी भावनाओं को पवित्र रखना है। ये व्यवसाय में जब तक आपका भावनात्मक लगाव नहीं होगा तब तक आपका ये व्यवसाय नहीं बढ़ेगा। जिस तरीके से आप अपने बच्चों से प्रेम करते हैं, उनसे आपका भावनात्मक लगाव जुड़ा है, उसी तरीके से इस व्यवसाय के साथ भी भावनात्मक लगाव आपको जोड़ना होगा। उदाहरण के लिए एक छोटी सी आपको कहानी बताऊंगा, निश्चित रूप से इससे आप अगर को रिलेट करेंगे तो आपको बहुत बड़ी मदद मिलेगी। जैसे उदाहरण के लिए, चलिए मेरे सामने अशोक जी दिखाई दे रहे हैं, अशोक जी से हम पूछेंगे। अशोक जी से एक सवाल है। अशोक जी अपना आप अनम्यूट कर लीजिएगा। हाँ बिल्कुल कर लिया आपने, बहुत वेरी गुड। आपसे एक सवाल है कि अगर आप अपने घर में जहां पे रह रहे हैं उसके सामने वाले घर में आपको जाना हो और हम कहें कि सर आपको सामने वाले मकान में जाना है और बस मकान में जाके चले आना है, इसके बदले में हम आपको दस हजार रुपया देंगे, तो आप उस कमरे में जाएंगे कि नहीं? अशोक जी सवाल मेरी से सुन लीजिए कि अगर आप, आपको मैं सामने वाला जो पड़ोसी का घर है उस पड़ोसी के घर में आपको केवल बस जाना है, चले आना है, और इसके बदले आपको दस हजार रुपया मिलेगा, तो आप जाएंगे या नहीं?
जी। सर कुछ उसका कारण?
अब आपने आपको कारण बता तो दिया, दस हजार रुपया हम आपको देंगे, केवल सामने वाले के घर में जाना है और आना है।
ऑब्वियसली कोई भी
चोरी, चोरी नहीं करना है भाई, बस ऐसे ही जाना है, इंटर करके चले आना है।
जी, जी, जी।
हाँ, कुछ लाना ले जाना नहीं है।
जी, जी, जी।
तो जाएंगे या नहीं?
अ, जाके आ सकते हैं।
चलिए अच्छा, आपने विचार किया और बोला कि जाके आ सकते हैं। अब दूसरा सिचुएशन दे रहा हूं आपको। मैंने दूसरा सिचुएशन ये दिया कि आपका सामने वाले घर में आग लगी हुई है। अब हम कह रहे हैं कि आप जो आग जल रही है उस आग, मतलब उस घर में आग जल रही है और आपको उस घर में अब जाना है और जाके आना है, दस हजार रुपया देंगे, आप जाएंगे या नहीं? आग लगी हुई है जबरदस्त, होलिका दहन की तरह जल रहा है।
क्यों अशोक जी? अरे
क्रिटिकल है सर।
मतलब नहीं जाएँगे। चलिए अब ये भी क्लियर हो गया कि आप नहीं जाएँगे।
अगर
हाँ बताइए।
अगर उसमें कोई फंसा हो तो जा सकते हैं, क्योंकि वो सेवा भावना से है सर।
हाँ ये तीसरा सिचुएशन था। आप आप मेरे मेरे क्वेश्चन के पहले ही, मैं अभी जितना क्वेश्चन पूछा हूं उतने ही बताना था आपको। मैंने पूछ पूछा आग लगी है उस घर में आपको जाना है, तो आपने क्या कहा?
अच्छा। नहीं।
नहीं जाएंगे। अब तीसरा सिचुएशन, उस घर में कोई फंसा है, कोई आपका अपना भी हो सकता है, कोई जिससे आपका लगाव है वो भी हो सकता है। अब उस घर में आग लगी है, अब आप जाएंगे कि नहीं?
यस।
यस। इसका मतलब आपको मैंने तीन सिचुएशन दिया। पहली सिचुएशन, उस घर में आपको जाना आना है, दस हजार रुपया मिलेगा, तो आपने कहा जाएंगे। दूसरा सिचुएशन दिया कि आग लगी है, अब आपको जाना है, आपने कहा नहीं जाएंगे भैया। तीसरा सिचुएशन में कोई फंसा है उस घर में, तो आपने कहा जाएंगे। मतलब आप कोई भी जब काम करते हैं तो वजह क्लियर होती है। आपको पहली बार जाने का वजह है दस हजार रुपया मिलेगा, अरे यार बड़ी मेहनत का से पैसा मिलता है दस हजार रुपया, अब केवल उनके घर जाना है और आना है और दस हजार रुपया मिल जाएगा, तो इसका मतलब हो गया हम जाएंगे, क्योंकि मेरी वजह क्लियर है, मुझे दस हजार रुपए की जरूरत है या मुझे चाहिए। दूसरा सिचुएशन में मैंने आपसे बोला तो आपने कहा कि नहीं आग लगी है हम नहीं जाएंगे, दस हजार रुपया जाए दूर की बात है, हमारा शरीर जरूरी है, हमारा शरीर कीमती है, इसे हमें अस्वस्थ नहीं करना है, हमारे साथ कुछ भी घटना हो सकती है, तो ये रिस्क आप नहीं लेंगे उस दस हजार रुपए के लिए। यानी वजह क्लियर है कि आग की प्राथमिकता दे करके आपने कहा नहीं भैया आग लगी है मैं नहीं जाऊंगा। तीसरी सिचुएशन में आपने सोचा कि चाहे हम थोड़ा बहुत जल भी जाएंगे नो प्रॉब्लम, लेकिन सामने वाले का जीवन हमें बचाना है, वो तीसरा सिचुएशन है। सेम ऐसे ही सेम ऐसे ही आपके लाइफ में जब तक वजह क्लियर नहीं होगी तब तक आप कोई भी काम नहीं करेंगे। आप जो भी काम किए आपने वजह क्लियर थी तब आपने काम किया। उसी तरीके से phytocelllife आप तभी करेंगे जब आपकी वजह क्लियर होगी। आप क्यों कर रहे हैं phytocelllife, ये आपको सोचना होगा, डिसाइड करना होगा, समझना होगा, फिर जाकर के निश्चित रूप से आप इस व्यवसाय को कर पाएंगे। तो अब महत्वपूर्ण बात क्या है? अब महत्वपूर्ण बात है कि आपको वजह क्लियर करना है, तो आपको प्लान दिखाने की वजह आपके पास होनी चाहिए। आपकी भावनाएं पवित्र हों। हमेशा प्लान दिखाने से पहले यह सोचें कि सामने वाले व्यक्ति, सामने वाले व्यक्ति को मेरी बात समझ में आ जाए, हे ईश्वर, क्यों, जिससे कि इनके सारे सपने पूरे हो जाएं, मुझ में इतनी शक्ति आ जाए कि मैं अपनी बात इस तरह से इन्हें समझा सकूं, इनके फायदे के लिए मैं समझा सकूं, जिससे इनके जीवन में परिवर्तन आ जाए। क्योंकि आप जानते हैं कि ये एक बहुत बड़ा व्यापार है। इस व्यापार में लोगों के सपने पूरे होते हैं, इस व्यापार में लोगों की जिंदगियाँ बदलती हैं, आप सभी जानते हैं। तो जब भी किसी को प्लान दिखाएँ तो सबसे पहले आपको इस बात का ध्यान रखना होगा कि सबसे पहले माहौल को कंफर्टेबल करना है। माहौल को कंफर्टेबल करने के लिए दो चार क्वेश्चन आंसर करिए, थोड़ा सा मतलब ऐसे प्रश्न पूछिए जिससे वो कंफर्ट हो जाए, उन, उनके बारे में, उनके कुछ ऐसे सवाल भी हो सकते हैं, जैसे मान लीजिए उनके घर में कोई ऐसी चीजें हैं जो आपको पसंद आ रही है तो आप उसकी प्रशंसा कर सकते हैं। और प्रशंसा एक ऐसी चीज है ना जो लोगों को अटैच करने में बड़ा मदद करती है। उनके ऐसा नहीं है कि झूठी तारीफ करनी है, आपको जो उनके घर की या उनकी कोई अच्छी चीज लग रही है तो उस चीज से संदर्भ में आपको बात करना है। इससे वो आपको पसंद करने लगेगा, क्योंकि वो व्यक्ति अच्छा चीज रखा था तो वो ये भी तो सोच करके रखा था कि ये अच्छा चीज है, और वही चीज आपने उसको क्या किया, बता दिया, तो उसके अंदर से एक खुशी जागृत होगी, क्योंकि वो अच्छा वैसा ही सोचता था, वैसा आपने भी सोच लिया, तो दोनों सिमिलर हो गए, दोनों सिमिलर हो गए। इस कारण से ये बेनिफिट उनको दिखाई देगा। वो ये इसका जब वो उनको अटैचमेंट होगा तो अटैचमेंट होगा तो वो कंफर्टेबल होंगे, जब वो कंफर्टेबल होंगे तो वो आपसे आसानी से हर तरीके से आपसे बात करने लगेंगे। जहाँ तक संभव हो तो पूरी फैमिली के साथ आप प्लान दिखाएँ। जैसे अगर हस्बैंड वाइफ है तो हस्बैंड वाइफ को साथ में बैठा करके प्लान दिखाएँ। अगर मान लीजिए कोई बच्चे लोग हैं जो कम एज के हैं, उनका जो निर्णय लेने में वो खुद कैपेबल नहीं है, तो जब वो खुद कैपेबल नहीं है निर्णय लेने में, तो उनके माता-पिता के साथ आप प्लान दिखाइए। आप माता-पिता के साथ जब बात करेंगे तो निर्णय लेने में आसानी हो जाएगी, वो आसानी से आपका व्यवसाय स्टार्ट कर सकता है व्यक्ति, क्योंकि फिर आप हैं तो आप उसके अंतिम चरण का जो क्लोजिंग पार्ट है वो भी हम आपको बताएँगे। तो इस तरीके से इसकी शुरुआत कर सकते हैं। तो आपको मैंने महत्वपूर्ण बात ये बताई कि आप जब किसी को प्लान दिखाने जाएँगे तो आपको सबसे पहले क्या करना है, कुछ विशेष बातों पर ध्यान देना है। जैसे आपका जो प्लान है वो सरल हो, संक्षिप्त हो और इंटरेस्टेड हो, इंटरेस्टफुल हो। दूसरा, आपका जो प्लान है वो अंग्रेजी का एक शब्द है किस, आप लोग जानते होंगे के I double S, किस, किस की तरह हो। इसका मतलब है के मीन्स है keep it simple and short. आपका जो प्लान है वो, आपका प्लान जो है वो सिंपल हो और शॉर्ट हो, इस बात का ध्यान रखें। और आप जो कुछ भी बोलें वो स्पष्ट हो। ये नहीं कि आप, आप प्लान दिखाने चले, आप कुछ भी चीज बता रहे हैं तो आप ही खुद सोच सोच करके, सोच सोच करके बता रहे हैं, तो वो व्यक्ति में वो पावरफुल इंटरेक्शन नहीं हो पाएगा, वो एक अच्छे से आपकी बात को वो समझने में प्रभावकारी आप नहीं हो पाएँगे, जिससे कि वो आपसे कनेक्ट हो। आपकी जो आवाज है वो भी स्पष्ट हो और लोगों के हिसाब से हो, न तो बहुत तेज हो और न बहुत धीरे, क्योंकि जब आप प्लान दिखाने जाते हैं बोर्ड पे या फिर इंडिविजुअल, आप धीरे धीरे बोल रहे हैं, इतना धीरे बोल रहे हैं कि सामने वाले आपसे, अब आपकी बात से प्रभावित नहीं हो पा रहा है। तो आपकी आवाज, आपका जो मोशन है, आवाज की जो लय है, वो भी बहुत महत्व रखती है। उसमें आपको ये दिखाना होगा कि कब कहाँ हम तेज बोलें, कब कहाँ धीमे बोलें, कि, कि कब किन बातों पे हम प्रभावशाली तरीके से बात करें, ये आपके बातचीत की कला पर डिपेंड करती है। तो ये भी आपकी आवाज भी ये महत्व रखती है कि आपको किस तरीके से अपनी बात को रखना है, आवाज को भी ध्यान में रखना है। और ये जो सबसे महत्वपूर्ण बात होती है वो आपका पोस्चर होता है, वो आपका हाव भाव होता है। देखिए होता क्या है, हम सभी लोगों के अंदर एक हीनता की भाव अगर आ जाती है तो व्यापार में आप सफल नहीं हो पाते। और हीनता की भावना आती कैसे है? हीनता की भावना ये आती है ना कि अरे सामने वाले व्यक्ति से बारह हजार रुपया लेना है, सामने वाले व्यक्ति से सात हजार बिजनेस वॉल्यूम का ऑर्डर लेना है, अगर वो ले लेगा ना तो मेरा इतना प्रॉफिट हो जाएगा, अगर वो ले लेगा ना तो मेरा साइड मेंटेनेंस हो जाएगा, अगर वो ले लेगा ना तो मेरी एक स्पॉन्सरिंग हो जाएगी। ऐसा सोच सोच करके हम जब किसी के पास जाते हैं तो ये जो भाव है, ये जो आपका पोस्चर है, ये गलत पोस्चर है। इसी पोस्चर के कारण से आपको बिजनेस का एंट्री नहीं आ पाती, आप किसी भी व्यक्ति को इन्वॉल्व नहीं कर पाते बिजनेस में। उसका रीजन क्या होता है? आपका पोस्चर ही गलत है। आपका पोस्चर जो होना चाहिए वो इस हिसाब से होना चाहिए कि हम सामने वाले को एक ऐसी चीज देने जा रहा हूं जिससे उसकी जिंदगी बदल जाएगी। वो उसको हम एक ऐसा चीज देने जा रहे हैं, एक महान अवसर देने जा रहे हैं जिससे सामने वाले व्यक्ति के जीवन में बहुत बड़ा ट्रांसफॉर्म हो सकता है, जिससे सामने वाला व्यक्ति इस जो कोल्हू का बैल होता है ना, उस तरीके के जीवन से मुक्त हो सकता है। वो हार्ड वर्क से स्मार्ट वर्क की ओर जा सकता है, वो एक्टिव इनकम से पैसिव इनकम की ओर जा सकता है, वो अपने लाइफ को अच्छे तरीके से जी सकता है। जब ये आपके भाव रहेंगे, जब आपका ये पोस्चर रहेगा, आपका जब ये हाव भाव रहेगा, तो आप उस हिसाब से सामने वाले को बताएँगे। आपके अंदर जब मांगने की प्रवृत्ति होगी, जब आपको मिलेगा कैसे भी मिल जाती, कैसे भी एक आईडी आ जाती, कैसे भी 2000, 4000, 5000 का ऑर्डर आ जाता, जब ये भाव रहेगा तो निश्चित रूप से ये एक तरीके से बू है, एक तरीके से गंध है जो सामने वाला समझ जाता है। वो सामने वाला समझ जाता है बस अपने लाभ के चक्कर में आया है।
तो वो हमें एंट्री नहीं देता। और जब उसे ये पता चल जाएगा नहीं यार भाई इसमें तो मेरा लाभ है, तो जब उसे ये समझ में आएगा कि मेरा लाभ है तो वो आपके साथ अटैच हो जाएगा। तो आपका पोस्चर बड़ा मायने रखता है। आपको इसी पोस्चर के साथ आपको प्लान दिखाना है। ये मैं नहीं कह रहा हूं कि आप ईगो रखें, आप अहंकारी मत बने, लेकिन जरूर हाव भाव आपका सही होना चाहिए, आपको आपके अंदर विनम्रता होनी चाहिए और आपको इस तरीके से समझाना है कि इसमें सामने वाले का ही बेनिफिट है, सामने वाले का ही लाभ है। ये चीज आपको ध्यान में रखना होगा। और जब भी, भी मीटिंग में जाएं तो आपके हाव भाव को और बढ़ाने में आपका ड्रेसअप बड़ा मायने रखता है। अगर आप अच्छे ड्रेसअप में न जाएं तो आप अच्छे तरीके से प्लान ही नहीं दिखा पाएंगे। आपको खुद ही दिखेगा अरे सामने वाला तो मेरे से बेटर दिखाई दे रहा है, हम कैसे इसको प्लान दिखाएं। तो आपको इस तरह से रहना है जिससे कि सामने वाला प्रभावित हो सके, आपके अंदर हीनता की भावना न आए, ये आपको रखना होगा। अब आपको क्या करना है कि पूरे जो प्लान है उसको इस तरीके से बताना है। अब प्लान कैसे बताना है ये बता रहा हूं आपको। जो बिजनेस प्लान दिखाना है उसमें इस बात को ध्यान रखना होगा कि आपका जो एक के बाद एक सेंटेंस है वो एक तरीके से सिस्टमेटिक होना चाहिए, जिससे सामने वाला व्यक्ति अगर तीन चार बार प्लान आपका सुन लिया, कोई भी नया ज्वाइनर आपका तीन चार बार प्लान सुन लिया, तो ये एकदम आपकी कॉपी कर सके, एकदम सेम टू सेम आपकी तरह वो जानता हो कि सर अब इसके बाद यही बोलेंगे। वो जब आप एकदम सिंपल कर देंगे तो सामने वाला उसे डुप्लीकेट कर पाएगा। जब तक टीम आपकी डुप्लीकेट नहीं कर पाएगी प्लान को, तब तक वो खुद प्लान नहीं दिखाएगी। वो सोचेगी अरे सर ही दिखा पाते हैं, सर ही बढ़िया बता पाते हैं, हम तो बता ही नहीं पाएंगे क्योंकि ये अलग-अलग चीजें बताते हैं, अलग-अलग इतनी जानकारी तो मेरे पास है नहीं। तो इस तरीके की समस्या लोगों के अंदर आने लगती है। इसलिए आपका जब प्लान हो तो प्लान एक्यूरेट हो, प्लान एकदम व्यवस्थित हो। हाँ, उसके बाद क्लोजिंग पार्ट में आप बहुत सारी बातें करें, अलग मैटर है, लेकिन प्लान में कोई हेराफेरी नहीं, प्लान में कोई ऐड नहीं करना है। प्लान आपका मैक्सिमम आधे घंटे के अंदर होना चाहिए। प्लान दिखाने से पहले आप उनसे ये जरूर बताएं कि देखिए सर, एक्चुअल में हम कुछ ऐसे एम्बिशियस लोगों की तलाश कर रहे हैं जो अपने जीवन में कुछ करना चाहते हैं। हम कुछ ऐसे लोगों की तलाश कर रहे हैं जिन लोगों के सपने हैं अभी तक पूरे नहीं हो पाए हैं। तो अगर सर आपके भी कोई ऐसे सपने होंगे जो आप पूरे करना चाहते हैं तो आइए मिल करके हम लोग इस चीज को समझें। अगर कंफर्टेबल हुए, अगर हम लोगों को ये बात, आपको ये बात हमारी पसंद आई तो हम लोग मिल करके बिजनेस करेंगे, और नहीं तो कोई जरूरी थोड़े है कि आप मेरा व्यवसाय करें। आप हम दोस्तों हैं ही, दोस्तों बने ही रहेंगे, लेकिन अगर ये बात आपके काम की होगी, आपके सपनों को पूरा करने में मदद करेगी, तो हम आप मिलकर के इस काम को करेंगे। तो ये चीज कहने से क्या होगा, सामने वाला ना कंफर्ट हो जाएगा, वो अपने माइंड को रिलैक्स मोड में आ जाएगा। नहीं तो वो पहले से ही आपके प्रति दुर्भावना उसके अंदर है या उसके अंदर पूर्वाग्रह है कि अरे ये बंदा आएगा मुझे कैसे फंसाएगा, कैसे भी प्लान दिखा करके कैसो न कैसो मेरे से पैसा ऐंठ के ले जाएगा। इस भावना के कारण से वो सामने वाला व्यक्ति हमसे ना हमारी कुछ भी नहीं सुनता, बस हमारे सामने बैठा रहता है। तो जब आप प्लान दिखाएँ तो उसे एकदम कंफर्ट कर दें कि भाई आपको प्रेशर लेने की जरूरत नहीं है, हमें कुछ ऐसे लोगों की चाह है, हमें कुछ ऐसे लोगों की जरूरत है जिन लोगों के अंदर कोई सपने हैं, जो लोग कुछ महत्वाकांक्षी हैं, जो जीवन में कुछ बड़ा करना चाहते हैं, ऐसे लोगों की मुझे जरूरत है। अगर आपको भी कोई सपने होंगे, अगर आपके पास भी कोई महत्वाकांक्षाएं होंगी, तो आप इसको, इस प्लान को देखिए, हमारे बिजनेस अपॉर्चुनिटी को देखिए, अगर समझ में आता है तो हम दोनों मिलकर के काम करेंगे, नहीं समझ में आता है तो कोई बात नहीं, आप, आपका हमारी मित्रता जो है पहले से चल रही है वो तो चलती ही रहेगी, वो तो हम लोग मित्र तो हैं ही, वो तो बने रहेंगे। इस तरीके से प्रॉस्पेक्ट को रिलैक्स करना है, उसे बोझिल नहीं बनाना है। अब हम जैसे आपको बताए थे कि जैसे कोई भी प्लान आपका मैक्सिमम आधे घंटे में हो जाना चाहिए। प्लान अगर आधे घंटे में आपका हो गया तो क्या फायदा होगा कि आपको नेक्स्ट आधे घंटे, जो मैक्सिमम एक घंटे का आपका टाइम पीरियड है, उस आधे घंटे में आप पूरा डिस्कशन कर पाएँगे, आप उसी क्लोजिंग पार्ट पे बात कर पाएँगे, उसके ड्रीम को सेट कर पाएँगे, उसके क्वेश्चन आंसर का हैंडलिंग करेंगे, ये कर पाएँगे तभी जब आपके पास टाइम हो। प्लानिंग में आप एक डेढ़ घंटा लगा देंगे तो फिर वो तो आपकी सुनेगा नहीं, और फिर आपको नेक्स्ट टाइम आप नहीं बता ही नहीं पाएँगे, क्योंकि जब भी वो व्यक्ति पर आप क्वेश्चन आंसर सेशन चालू होगा, जब वो कई सवाल करेगा कि सर ये आप, मैं दो तो नहीं कर पाऊँगा, मैं बता नहीं पाऊँगा, मेरे पास टाइम नहीं है, मेरे पास समय नहीं है, ये नेटवर्क मार्केटिंग सर बहुत बुरा काम है, ये लोगों को जोड़ने वाला काम मेरे समझ में नहीं आता है, ये लोग सुनते नहीं है सर, इस तरीके के सैकड़ों सवाल होते हैं जो फील्ड में आते हैं प्राय रूप से। ये सारे सवालों के जवाब आपको तैयार करने हैं, ऐसे तैयार करने हैं जिससे कि सामने वाले के हर सवाल के आप जवाब दे दें, और उसको देने के बाद आप कहें कि देखो भाई आपको और भी कुछ चीजें इसके संबंधित जानकारी चाहिए तो देखो ये बुक पढ़ लेना। जैसे आपने मान लीजिए जुड़ो जोड़ो जीतो किताब दे दिया, या आपने मान लो बिजनेस स्कूल किताब दे दिया, या आपने मान लो रिच डैड पुअर डैड दे दिया, कुछ भी, चाहे कॉपी कैट मार्केटिंग दे दिया, कोई एकाध किताब आप चूज करिए कि सामने वाला किस तरह का बंदा है, किस तरह का व्यक्ति है, किस तरह का प्रोस्पेक्ट है, उसको उस तरीके की किताब आप दे दीजिए।
देने के बाद कहिए कि सर हम परसों फिर मिलेंगे और फिर इस पर डिस्कशन करेंगे या कल फिर मिलेंगे, तो वो खुद ही टाइम बताएगा। जब आप बोलेंगे ना कल या परसों की बातें, तो वो खुद ही कहेगा नहीं यार कल परसों नहीं, चौथा दिन तुम आना। तो वो जब डे, डेट एंड टाइम देते हैं उसी टाइम पे आपको पहुंच करके आपको उसी बुक से, आपको बता दें जो बुक आप देते हैं सामने वाला नहीं पढ़ता है, 99.99% लोग रख लेते हैं, पढ़ते वढ़ते नहीं है। तो दो दिन बाद आप जाएंगे तो उसी बहाने वो किताब मांग लेंगे और उनसे डिस्कशन करके उनकी आईडी प्रूफ ले लेंगे। उनका बिजनेस हो सकता है पहले दिन आप आईडी प्रूफ ले लें, हो सकता है उस दिन अगर उनके पास अवेलेबिलिटी ना हो तो नाम पता सब तो लिख ही लीजिएगा अपने डायरी में, और लिखने के बाद आप अगले दिन जा करके उनकी आईडी अगर दे चुके होते हैं तो उस दिन भले वो पैसा नहीं देते, देखिए फर्स्ट डे ना कोई लोग पेमेंट नहीं देते, कोई बात नहीं, लेकिन आईडी प्रूफ लेके ही उठना है। ये मानसिकता आप बना लो। जैसे इसकी जरूरत क्यों पड़ती है, क्योंकि जब आप आईडी उठा लेते हैं ना तो ऐसे समझिए किसी भी लड़के की शादी जब लग जाती है ना तो वो इधर उधर नहीं देखता, वो फिर वो मेंटली तैयार हो जाता है कि भाई मेरी शादी यहाँ हो गई या यहाँ लग गई है, या लड़की हो चाहे लड़का हो, जो इधर उधर वो भटकते हैं वो भटकाव खत्म हो जाता है। उसी तरीके से इस व्यवसाय में जब आप उनकी आईडी ले लेंगे तो उसको ये पता चल जाएगा कि हम एक कंपनी में जुड़ गए हैं। सामने वाला जो व्यक्ति होता है, कोई दूसरा भी उसको जब प्लान दिखाने जाता है किसी कंपनी का, तो वो पहले ही बोल देता है, अरे अरे नहीं यार, हमको तो दो दिन पहले एक मेरे भैया आए थे, वो मुझे एक कंपनी में जोड़ दिए हैं। तो वो कहीं ना कहीं मानसिक रूप से आपसे अटैच हो जाता है। भले उसने पैसे नहीं दिए, भले उसने बिजनेस की स्टार्ट नहीं किया, लेकिन आईडी देने के बाद वो मानसिक रूप से आपके साथ अटैच हो जाता है। इसलिए आईडी जरूर से जरूर उठाएं। जब आईडी आप पिक कर लेते हैं, आईडी जब आप उठा लेते हैं, तो उसके बाद दो दिन बाद, एक दिन बाद आप फिर जाइए और उसकी आईडी प्रूफ ओपन करिए। ओपन कर करके उसे बताइए कि देखिए सर आपकी आईडी लग गई, आपको, आप, आप इसे एक्टिवेट कर लीजिए। तो एक्टिवेशन का आप जानते हैं दो रास्ते हैं, एक बाइनरी से, एक जनरेशन से। तो आप जो भी आप चाहें उसको फिर से एक्टिवेशन पैकेज, पैकेज से और या तो फिर रीपर्चेज से आप स्टार्ट कर सकते हैं। तो ऐसी शुरुआत करिए और आपका जो प्लान हो वो पूरे जोश के साथ हो, पूरे उत्साह के साथ हो। अगर आप, क्योंकि देखिए अगर आप कोई भी काम करते हैं, अगर उसमें जोश ना हो, उसमें उत्साह ना हो, उसमें आपके बताने का तरीका ढंग उसका ठीक ना हो, तो आपसे वो जल्दी कनेक्ट नहीं होगा। क्योंकि आप जानते हैं ना, कहा है उत्साह संपन्नम अदीर्घ सूत्रम क्रिया विधिज्ञम व्यसनेषु सशक्तम सूरम कृतज्ञम दृढ़ हृदयश्च लक्ष्मी याति निवास हेतु। लक्ष्मी उन्हीं के पास आती हैं, धन उन्हीं के पास आता है जो उत्साह से युक्त होते हैं। उत्साह संपन्नम अदीर्घ सूत्रम क्रिया विधिज्ञम, उन्हें फार्मूले पते होते हैं सफलता के, वो उस पर चलते हैं फार्मूले पर, और सूर होते हैं, यानी वो जिस काम को करने के ठान लेते हैं वो उस काम को करते हैं, दृढ़ हृदय हृदय के होते हैं।
और कृतज्ञ होते हैं, आभारी होते हैं, विनम्र होते हैं, ऐसे लोगों के यहाँ लक्ष्मी आती है। ये बात बहुत हंड्रेड परसेंट फैक्ट है और ये बात आज की नहीं है, बहुत सारे लोगों ने इस पर, बहुत सारे ऋषियों ने इस पर रिसर्च करके बताया है। तो आपको भी इस बात को ध्यान में रखना होगा। और क्यों? क्योंकि आप समझिए, आप भी एक ऐसा व्यापार कर रहे हैं, एक ऐसा व्यापार की बातें उससे कर रहे हैं जो पूरे लाइफ को चेंज कर सकती है, जो आपको time, money, security, relationship, recognition, life style सब कुछ बदलने वाली है, सब कुछ मजबूत करने वाली है, आपको फ्रीडम देने वाली है। तो आपके प्लान दिखाते समय आपके अंदर प्रसन्नता होनी चाहिए, आपका चित्त पॉजिटिव वे में होना चाहिए, आपके चेहरे पर एक्साइटमेंट होनी चाहिए। ये अगर रहेगा तो आप, क्योंकि देखिए आप, आप इस भावना से जब जाएंगे तो सामने वाला व्यक्ति आपसे प्रभावित होगा, क्योंकि आप समझिए कि सामने वाला हार्ड वर्क के मकड़ जाल में फंसा हुआ है और आप उसे उस हार्ड वर्क से उबार करके आप उसे स्मार्ट वर्क की तरफ ले जा रहे हैं, तो उसका भला हो सकता है। इस भावना के साथ आपको काम करना होगा। अपनी बातों को सामने वाले की आंखों में आंखें डाल करके, मतलब इंटरेक्शन, आप ये नहीं है कि आप उससे अट्रैक्ट नहीं करेंगे, आई कांटेक्ट नहीं बनाएंगे, तो आपके अंदर लगेगा ना कि ये व्यक्ति प्रभावशाली नहीं है, ये व्यक्ति कुछ छिपा रहा है, ये व्यक्ति झूठ बोल रहा है, ये, ये प्लान में कहीं ना कहीं कुछ लोचा है, तो उसे कहीं ना कहीं वो डर पैदा होगी। और अगर आप चाहते हैं कि वो सारे डर को दूर कर ले, वो तब आप उसके आई कांटेक्ट के साथ, आई टू आई कांटेक्ट होगा जब, तो उसे पता, उसका जो रिलेशन होगा आपका प्रगाढ़ होगा और आपकी बात वो अच्छे तरीके से समझ पाएगा। और ध्यान रहे, प्लान दिखाते समय बहुत आंकड़े नहीं दिखाने हैं, प्लान दिखाने के बाद क्लोजिंग में आपको आंकड़े दिखाने हैं। आप उदाहरण ले सकते हैं प्लान के समय में, लेकिन बहुत ज्यादा आपको उसमें नहीं भरना है क्योंकि वो लेंदी हो जाएगा, आपको प्लान को लेंदी नहीं करना है। तो इस तरीके से आप अपने बिजनेस प्लान को दिखाएंगे। और ध्यान रहे कि जब आप मीटिंग करें तो मीटिंग के बाद सामने वाले से ना कुछ ऐसे प्रोस्पेक्ट लिस्ट भी ले लें, जिससे अगर आपके पास लिस्ट नहीं है, कोई कोई लोग कहते हैं ना मेरे पास लिस्ट नहीं है, मेरे पास लोग नहीं है, तो ऐसे कंडीशन में आप उस मीटिंग से भी कुछ नई मीटिंग निकालें। इसका तरीका क्या है बताता हूं। जैसे मान लीजिए आप किसी के यहाँ होम मीटिंग करते हैं, पांच छह लोग आए, पांच छह लोगों में आपने वॉच किया कि एक दो लड़का या एक दो लोग ऐसे हैं जो इंटरेस्टेड हैं, तो आपका जब प्लान इंड हो जाए, जब आपका पूरा प्लान खत्म हो जाए, तो अंत में उन लोगों से जरूर आप मिलें और मिल करके उनको उत्साहित करें और उनसे कहें, सर आपसे मैं फिर से इंडिविजुअल मिलना चाहता हूँ, सर आपसे मैं फिर से व्यक्तिगत रूप से मिलना चाहता हूँ। तो जब वो कहेगा हाँ ठीक है सर हम भी मिलना चाहते हैं, तो आपका फिर एक मीटिंग फिक्स हो गई। तो इस तरीके से नई नई मीटिंग फिक्स होती जाती है। मीटिंग से मीटिंग निकालो, मीटिंग के थ्रू फिर से मीटिंग निकालो। अगर इस तरीके से करेंगे तो आपको बहुत लोग मिलते जाएंगे और कोई ना कोई आपको एम्बिशियस लोग मिल ही जाएंगे, सपने वाले लोग मिल ही जाएंगे जो कुछ जिंदगी में चाहते हैं। और आपको एक चीज और बताएं कि हमेशा आप जो प्लान दिखा रहे हैं उस प्लान में ये ध्यान रखें कि जो हमारा जो ग्रोइंग अपलाइन लीडर है वो किस तरह से प्लान दिखाता है। तो ग्रोइंग अपलाइन लीडर के प्लान को जरूर देखें और उसको कॉपी करें। अगर ऐसा करेंगे तो आपका व्यवसाय बहुत आसान, आसानी से विकसित होने लगेगा। और इससे क्या होगा, और हमेशा ध्यान रखें कि जब भी कोई मीटिंग इन करे ना, तो उससे कोई ना कोई ऐसा दोबारा मीटिंग करने का टाइमिंग जरूर सेट कर लें, क्योंकि फर्स्ट टाइम में किसी को कुछ समझ में समझ में आता नहीं है। वो बस आपकी बात सुनने के बाद वो दोबारा क्या करता है, वो दूसरे दूसरों से राय लेता है और राय चंद लोग उसे ऐसा राय देते हैं कि फिर आपका फोन उठाना बंद कर देता है। तो इसलिए दोबारा मीटिंग की टाइमिंग जरूर आपको सेट करनी है, ताकि आप जब दोबारा मीटिंग सेट करेंगे तो उसके सारे क्वेश्चन हैंडल करेंगे, आईडी प्रूफ वगैरह पहले ही ले चुके होते हैं, फिर उसके सारे क्वेश्चन आंसर हैंडल करने के बाद आप निश्चित रूप से अपने व्यवसाय के में एक नए शानदार लीडर को अपने टीम में ला सकते हैं। तो इस तरह से बिजनेस की शुरुआत करनी है। अब बिजनेस करना कैसे है, तो हम आपको अच्छा स्लाइड दिखाते हैं कि बिजनेस प्लान कैसे करना है। अशोक जी, जैसे एग्जाम्पल की बात करें तो सबसे पहले तो आप उसे, उसको अपने बिजनेस प्लान प्रेजेंटेशन में कॉल करते हैं, बुलाते हैं कि आपका स्वागत है हमारे इस बिजनेस अपॉर्चुनिटी प्रेजेंटेशन में, और ये एक ऐसा अवसर है जिसमें कि आप और आपकी पूरी फैमिली के, के लिए एक शानदार प्रोजेक्ट है जिससे कि लोगों की जिंदगियां बदल सकती हैं, सपने पूरे हो सकते हैं। तो आइए हम लोग एक पीपीटी देखते हैं। तो आपका सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, वेलकम करेंगे। Welcome the world of opportunity. Sir ये एक बहुत बड़ा अवसर है जिस अवसर में आप सबका स्वागत है। बिजनेस प्लान दिखाते समय फर्स्ट पेज ये है आपका। सेकेंड पेज में आप सवाल पूछेंगे। किसी भी व्यक्ति को प्लान दिखाते समय आपको पहला चीज है उसकी नीड्स क्रिएट करना, उसकी वजह क्रिएट करना। जैसा कि मैंने थोड़ी देर पहले आपसे बताया था कि आपको वजह पैदा करना पड़ेगा एक कहानी के माध्यम से। जब तक वजह पैदा नहीं होगी तब तक आप बड़ा व्यापार, आप उसे इंटरेक्ट ही नहीं कर पाएँगे, आप काम ही नहीं करेंगे। वजह तो आपको क्रिएट करनी पड़ेगी। तो ये पहला सवाल ऐसा हो जिससे सामने वाले का वजह क्लियर हो। तो पहला है how to show the plan में आप क्या चाहते हैं सर, या ये ना पूछ करके आप ऐसे भी कहते हैं कि क्या आप चाहते हैं, do you want health, wealth, security, time freedom, money freedom, job freedom, recognition, world tour. ये सब आप सवाल कर सकते हैं कि क्या आप चाहते हैं कि आप स्वस्थ रहें सर, क्या आप चाहते हैं कि आप वेल्दी हो, आपके पास कार हो, घर हो, लग्जरियस लाइफ स्टाइल हो, क्या आप चाहते हैं कि आपका जीवन सिक्योर हो, कि आपके जीवन में कोई घटनाएँ भी घटे तो आपके जीवन पे प्रभाव न पड़े, क्या आप चाहते हैं कि आपके पास आप पैसे भी कमा रहे हो लेकिन टाइम फ्रीडम हो आपके पास, आप उस पैसे का इस्तेमाल कर सकें, उस पैसे को एंजॉय कर सकें, आपके पास इतना टाइम भी हो। क्या आप चाहते हैं कि आपको पैसे के लिए न सोचना पड़े? क्या आप चाहते हैं कि आप इस जॉब की दर्द से मुक्त हो जाएँ? क्या आप चाहते हैं कि आपको बड़े-बड़े मतलब मान सम्मान हो, आपको लोग जाने पहचाने, रिकॉग्निशन हो? क्या आप चाहते हैं कि आप देश विदेश घूमना घूमे आप? तो जब आप ये सवाल पूछेंगे तो सामने वाला जरूर बोले हाँ हाँ ये सब हम चाहते हैं। तो जब आप ये सब चाहते हैं तो आपको ये दूसरा स्लाइड में ये समझाना पड़ेगा कि आपके पास ऑप्शंस कैसे कौन से हैं जिससे आप ये सारी चीजों को प्राप्त कर सके। आप health, wealth, recognition, security, time freedom, ये सारी चीजें आप कैसे प्राप्त करेंगे? ये सब प्राप्त करने के लिए आपके पास ऑप्शन क्या है? तो सेकंड, सेकंड स्लाइड में आप ऑप्शन बताएँगे और ऑप्शन में ये quadrant mister Robert T Kiyosaki का जरूर बताएँगे कि E S B I quadrant क्या होता है। आपको ये बताना पड़ेगा एक्टिव इनकम पैसिव इनकम क्या होता है। आपको ये बताना पड़ेगा कि एक्टिव इनकम वाले लोग जब खुद ये काम करते हैं तब पैसे आते हैं, ये इंडिविजुअल एफर्ट करने के कारण से पैसे आते हैं। अगर इनका एफर्ट खत्म तो पैसे खत्म। और हर व्यक्ति का एफर्ट एक लिमिट में होता है, इसलिए इनकी आमदनी भी लिमिट में ही होती है। इंप्लाई कौन होता है? इंप्लाई वह व्यक्ति होता है जो हमेशा दूसरों के सपनों के लिए काम करता है। ये बुरा वाक्य है। ऐसे भी बोल सकते हैं कि इंप्लाई वो व्यक्ति होता है जो किसी दूसरे के लिए काम करता है, चाहे गवर्नमेंट हो या फिर व्यक्ति हो तो या तो व्यक्तियों के लिए आप काम करते हैं या गवर्नमेंट के लिए, यानी या तो किसी व्यक्ति के सपने हैं, उन सपनों को पूरा करने में आप मदद कर रहे हैं, और या तो फिर सरकार के लिए काम कर रहे हैं और निश्चित आमदनी प्राप्त करते हैं जिससे आपका जीवन चलता रहता है। सेल्फ एम्प्लॉय वो होते हैं जो दूसरों के लिए तो नहीं, अपने लिए काम करते हैं, लेकिन इनके लिए टाइम सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है। रीजन क्या है उसका? उसका रीजन ये होता है कि ये पैसे अधिक कमाने के चक्कर में टाइम ज्यादा दे देते हैं। सुबह सात बजे से रात नौ बजे तक देते हैं, चाहे वो डॉक्टर हो, चाहे दुकानदार हो, चाहे चार्टर्ड अकाउंटेंट हो, चाहे कोई भी व्यक्ति हो, जो किसान हो, प्रोफेशन में किसी भी प्रोफेशन में है आप, अगर आप, तो आपका प्रोफेशन में टाइम ज्यादा जाता है और आमदनी जरूर एम्प्लाई से ज्यादा आ सकती है, लेकिन आपके पास टाइम नहीं है तो लग्जरियस लाइफ आप जी नहीं सकते। और ऐसे लोग दुनिया में 95% हैं, जबकि इन लोगों के पास बहुत पैसे नहीं है, ये लोग केवल हैंड टू माउथ में ही है, लग्जरियस लाइफ नहीं है, न तो टाइम है इनके पास, खाने का भी फुर्सत नहीं है। तो ये आपको थोड़ा बताना पड़ेगा, आप सभी प्लान दिखाना जानते हैं तो ये इस पर हम डिस्क्राइब नहीं कर रहे हैं, हम आपको बस ये बता रहे हैं, इसको आपको समझाना होगा। एम्प्लाई, सेल्फ एम्प्लाई, बिजनेसमैन और इन्वेस्टर को डिटेल करेंगे जब आप इसको, और आप लोगों की आवाज जा रही होगी, और तो अब आपको दिखा बताना क्या है, आपको ये बताना होगा कि ये अगर आप चाहते हैं एक्टिव इनकम से पैसिव इनकम की ओर आना, अगर आप चाहते हैं एक्टिव इनकम से पैसिव इनकम की ओर आना, तो हमारे पास एक ऑप्शन है। ये क्या है, आप तब ट्रेडिशनल मार्केटिंग और नेटवर्क मार्केटिंग के डिफरेंसेस को आप बताएंगे। नेटवर्क मार्केटिंग और ट्रेडिशनल मार्केटिंग के डिफरेंसेस को आप बताना होगा कि एक्चुअल में कोई भी प्रोडक्ट अगर हमारे हाथ में सौ रुपए में आता है तो उसकी एक्चुअल मैन्युफैक्चरिंग कास्ट जो होती है वो थर्टी टू फोर्टी रुपीज ही होती है, थर्टी रुपीज होती है। शेष जो सेवेंटी परसेंट है उसमें taxation, transportation, advertisement and distribution channel होता है। डिस्ट्रीब्यूशन में, ट्रांसपोर्टेशन में, एडवर्टीजमेंट में और टैक्सेशन में सत्तर परसेंट पैसा हमारे जेब से जाता है। तो आपको ये समझना होगा कि ये वे लोग हैं जो पैसे वाले लोग हैं, तो पैसे वाले लोगों के ही घर में पैसे जा रहे हैं। अगर मान लीजिए आपने बीस हजार रुपए कमाई किया और आप जानते हैं बीस हजार रुपया खर्चे किए या पंद्रह हजार रुपये खर्चे किए, तो उसका सत्तर परसेंट उन लोगों के हाथ में चला गया। आपको प्रोडक्ट तो मिला जो कि वा-, वास्तविक कास्ट तीस रुपए थी, थर्टी परसेंट थी, सेवेंटी परसेंट अमीरों के हाथ में मेरे मेहनत का पैसा चला गया।
तो 70 परसेंट इसीलिए अमीर लोग और अमीर होते जा रहे हैं और गरीब लोग ज्यों के त्यों हैं। आपको ये समझना होगा और आपको ये बताना होगा कि इसी का एक रास्ता है आपके हाथ में जो 70 परसेंट दूसरों के हाथ में जा रहा है, अब ये 70 परसेंट हम ही और आपके बीच में जाएगा। इसे कहते हैं प्रोज्यूमर पावर, इसे कहते हैं कंज्यूमर ही प्रोपराइटर हो गया, कंज्यूमर ही प्रमोटर हो गया, कंज्यूमर ही डिस्ट्रीब्यूटर हो गया। ऐसी परिस्थिति में कंज्यूमर को भी आमदनी आने के चांसेज हो गए। अब तक कंज्यूमर को पैसे नहीं आते थे, कस्टमर को पैसे नहीं आते थे, सिर्फ डिस्ट्रीब्यूटर को पैसे आते थे। यहाँ पर कस्टमर को भी अब पैसे आएंगे क्योंकि कस्टमर ही डिस्ट्रीब्यूटर बन गया, जबकि दूसरे जगह कस्टमर को डिस्ट्रीब्यूटर बनने के लिए बहुत सारी पूंजी की जरूरत थी, लेकिन यहाँ पर बिना पूंजी के हम स्टार्ट कर सकते हैं एज ए कस्टमर। अब आपको ये बताना होगा अपना पूरा बिजनेस प्लान कि अब हमारा बिजनेस प्लान क्या है, जिस बिजनेस प्लान के थ्रू हम आपको, हम लोग बिजनेस करते हैं। तो हमारे यहाँ दो तरीके हैं, नॉन पैकेज और पैकेज बेस। नॉन पैकेज में हम लोग कैसे बिजनेस की शुरुआत करते हैं, तो आप जानते हैं कि हम सभी कस्टमर हैं, तो कस्टमर बेनिफिट चाहता है, तो वो कोई भी सामान खरीदता है दुकान से, तो दुकान से अगर कोई भी सामान खरीदता है तो सिर्फ सामान ही मिलता है। दूसरे कंडीशन में कोई कुछ लोग सामान दुकान से ना खरीद करके ऑनलाइन खरीदते हैं, ई कॉमर्स कंपनियों से, जैसे अमेजन हो गया, फ्लिपकार्ट हो गया, स्नैपडील हो गया, मीशो हो गया, जो बहुत सारे ऐसे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है जहां से आप प्रोडक्ट खरीदते हैं। क्यों खरीदते हैं ऑनलाइन भाई? ऑनलाइन आप इसलिए खरीदते हैं क्योंकि आपको प्रोडक्ट भी मिल रहा है और डिस्काउंट पे मिल रहा है, इसलिए आप ऑनलाइन चले गए। तीसरा रास्ता एक और होता है phytocelllife. phytocelllife में अगर आप खरीदोगे तो प्रोडक्ट तो हम देंगे, क्वालिटी वाला प्रोडक्ट देंगे। दूसरा, हम आपको हर प्रोडक्ट पे डिस्काउंट भी देंगे जैसे ऑनलाइन वाले दे रहे हैं। तीसरा, हम आपको ऑफर भी देंगे, फ्री भी प्रोडक्ट देते हैं अगर बल्क आप परचेजिंग करेंगे तो। और जो चौथा, जो सबसे बड़ी चीज है, वो हम आपको आमदनी भी देंगे जो कोई नहीं देता। हम आपको अवसर देते हैं इनकम करने का, हम आपको आमदनी करने का अवसर दे रहे हैं जिससे आपके लाइफ में बहुत बड़ा ट्रांसफॉर्म होगा। और अगली चीज, आपको हम फ्रीडम भी देंगे आने वाले समय में टाइम और मनी से। क्यों? क्योंकि आप जानते हैं कि यहाँ जो इनकम आती है वो एक्टिव इनकम नहीं आती, वो पैसिव इनकम आती है। वो आपके ही केवल काम से आमदनी नहीं आती, आपके द्वारा किए गए जितनी भी टीम है उन सारी टीमों के द्वारा किए गए काम से आमदनी आती है। तो इसलिए पैसिव इनकम आती है, वो भी पैसिव इनकम डुप्लीकेटिव यानी एक्सपोनेंशियल ग्रोथ के साथ। एक ग्रोथ होती है लीनियर ग्रोथ और एक ग्रोथ होती है एक्सपोनेंशियल ग्रोथ।
तो आपको उसे बताना होगा कि ये प्लान जो है ये एक्सपोनेंशियल ग्रोथ के साथ हम लोग इनकम देते हैं, तो ये सपने पूरे होने वाले हैं। ये पूरा आपका बिजनेस प्लान होता है कि आपको हम सबसे पहले रिटेल प्रॉफिटेबिलिटी दे रहे हैं 15 से 40%, फिर 7 से 25% difference income, leadership bonus, director bonus, car fund, travel fund, luxuries fund, सभी फंड हम आपको देते हैं। टोटल 70% देते हैं। इस तरीके से आप अपना पूरा टोटल कंप्लीट प्लान आप दिखाएंगे जिस तरीके से आप दिखाते आ रहे हैं। अब आप जब प्लान दिखा लेंगे अपना टोटल प्लान दिखाने के बाद आप प्रोडक्ट दिखाएं, प्लान दिखाने के बाद अपना प्रोडक्ट दिखाएं। आप थोड़ा सा उल्टा करिए, क्योंकि होता क्या है ना, जब आप प्रोडक्ट दिखाना शुरू करते हैं तो पहले ही क्वेश्चन आने शुरू हो जाता है, बाद में दिमाग से उतर जाता है। तो अब आपने ये पूरा प्लान दिखाया, अब आप उसे प्रोडक्ट दिखाएंगे, प्रोडक्ट पूरा डिफाइन करेंगे, बताएंगे, तो उनके सवाल आना शुरू होंगे। अब देखिए ये प्लान हो गया, प्लान के बाद अब एक क्वेश्चन आंसर सेशन चालू हो गया। आप उसे पावर ऑफ डुप्लीकेशन भी दिखाएंगे कि यहाँ संभावना कितनी बड़ी है सफलता की। ये क्लोजिंग पार्ट है, ये प्लान का पार्ट नहीं है, अब एक क्लोजिंग का पार्ट है। यानी आपने सबसे पहले उसकी नीड्स तैयार करी, उसके ड्रीम को देखा, उसके सपने हैं, उसकी चाहत है, कुछ जरूरतें हैं, उसको सेट करने के बाद उन्हें बताया कि ये जरूरतें, ये चाहत पूरे कैसे होंगे, ऑप्शन क्या है। तो आपने E S B I quadrant समझाया। उसके बाद आपने <coughs> अपना पूरा अवसर दिखाया कि हाँ भाई इस पार्ट से बिजनेस आप कर सकते हो, हम, हम लोग बिजनेस कर सकते हैं, ये हमारा अवसर है phytocelllife का। इसके बाद आप क्लोजिंग पार्ट पे आ गए। क्लोजिंग पार्ट में ये कई एक टॉपिक्स होते हैं जिनके थ्रू आप क्लोजिंग कर सकते हैं। जैसे एक क्लोजिंग का पार्ट ये भी है और उसे भरोसा दिलाना होगा कि आपकी यहाँ सफलता 100% है। यू आप जैसे ही आप आईडी प्रूफ देंगे तो आपकी यहाँ ज्वाइनिंग हो जाएगी और आपको सफलता करना मेरी पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, हम आपको सफल करेंगे। कैसे करेंगे? देखिए सर, आपको सफल करने के लिए आपके साथ हम हैं, हमारी लाइन ऑफ स्पॉन्सर टीम, जिसने आपको बिजनेस दिखाया वो है आपका लाइन ऑफ स्पॉन्सर। जैसे, जैसे, अ, कि आपने, आपने मान लीजिए सुशीला मैडम ने, सुशीला मैडम ने किसी को प्लान दिखाया तो उसका सपोर्ट कौन करेंगी? सुशीला मैडम करेंगे कि अजय साहू जी करेंगे? ऑब्वियसली सुशीला मैडम करेंगी तात्कालिक। हाँ, इमरजेंसी में कभी-कभी अजय साहू भी करेंगे या अरविंद देव सर भी करेंगे। तो ये रेगुलर क्या है, ये पूरी लाइन ऑफ स्पॉन्सर है। मतलब ऊपर से, मतलब आपके जस्ट अपलाइन सीरीज से लेकर के टॉप अपलाइन तक ये लाइन ऑफ स्पॉन्सर कहलाएगी। स्पॉन्सर की सीरीज ये पूरी आपकी मदद करेगी। दूसरा कौन करेगा? आप सोचिए, अजय साहू सर इंडिविजुअल हमारी टीम में आकर के तो हेल्प नहीं करेंगे।
क्योंकि वो अपने टीम में व्यस्त हैं। कोई भी व्यक्ति क्रॉस लाइन के दिमाग को अगर काम करता है तो वो व्यक्ति ना बड़ा काम नहीं कर पाता, क्योंकि अल्टीमेटली उसे अपने बिजनेस को वॉच करना है। तो नो क्रॉस लाइन के आधार पर अगर देखें तो आप सपोर्ट करते हैं, एलओएस ही आपका सपोर्ट करता है। एलओएस वो है जो आपसे कहीं ना कहीं ज्यादा जानता है, इसलिए ये पूरी आपकी फिजिकल सपोर्ट करता है। दूसरा, दूसरा आपको सपोर्ट सिस्टम काम करेगा कंपनी phytocelllife. आप जानते हैं कि आपके जुड़ते मात्र ही आपकी अपलाइन सीरीज तो जुड़ी गई, साथ ही साथ आपकी कंपनी भी आपके साथ जुड़ गई, आप भी कंपनी से जुड़ गए डायरेक्ट। आपकी कंपनी कोड देती है, कोई इंडिविजुअल कोड नहीं देता। वो पीसीएल नंबर होता है ना, तो वो phytocelllife डायरेक्टली आपको अपना डिस्ट्रीब्यूटर बनाती है, आपको अपना डिस्ट्रीब्यूटर बनाती है। और जब डिस्ट्रीब्यूटर बनाती है तो ये क्या देती है आपको? Best quality product. कभी भी लेट पे आउट नहीं आया आज तक। पूरा अकाउंट्स और टैक्सेशन का पूरा हिसाब किताब, आपको कोई भी एडवोकेट नहीं रखना है, कोई भी अकाउंटेंट नहीं रखना है, आपको कोई भी टैक्सेशन का लोचा नहीं है। ये सारा काम कंपनी आपके लिए करती है। जबकि आप कोई अन्य व्यवसाय करते तो आपको सेल टैक्स, इनकम टैक्स, मतलब पूरी दर्द रहता आपके पास में। यहाँ कोई दर्द नहीं है, ना तो आपको दुकान खोलनी है, ना तो कुछ भी करना है, ना तो समय से अगरबत्ती लगाने जाना है, ना तो आपको झाड़ू पोछा करना है, ना तो आपको बिजली का बिल देना है, ना तो आपको किराया देना है कमरे का, कुछ भी नहीं। आपका रेडीमेड बिजनेस आपको मिला मिलाया बिजनेस है ये। Phytocelllife is a readymade business, business है, रेडीमेड बिजनेस है। तो आपको ये phytocelllife आपको सपोर्ट करती है, ये कंप्लीट सक्सेस है। तीसरा एक चीज और आपको सपोर्ट करता है, वो है हमारी एजुकेशन सिस्टम। अब आप सोचिए, अजय साहू सर आप लोगों को ट्रेनिंग कर देते हैं कि नहीं? बिल्कुल देते हैं। सत्येंद्र सर आपको ट्रेनिंग देते हैं कि नहीं? बिल्कुल देते हैं। यशोदानंद जी ट्रेनिंग देते हैं कि नहीं? बिल्कुल देते हैं। ऐसे सुरेंद्र जी ट्रेनिंग देते हैं, बिल्कुल देते हैं। तो चाहे आप कोई भी किसी भी टीम से हो, शैलेश सर आपको ट्रेनिंग देते हैं या नहीं देते हैं? बिल्कुल देते हैं। कहने का मतलब जितने भी टॉप लीडर्स हैं, जितने भी अपलाइन लीडर्स हैं, जितने भी सक्सेस लीडर्स हैं, वो सभी आपके लिए सपोर्ट करते हैं, आपके काम को आसान करने का काम करते हैं, आपके समय, एफर्ट और पैसे को बचाने का काम करते हैं, आपको एक ऐसा तरीका देते हैं जिस तरीके से आपका व्यापार आस-, करना आसान हो जाता है। ये पूरी आपकी पूरी ऑर्गेनाइजेशन है, ये फाइटर एजुकेशन टीम है जो एक सिस्टम है, जिस सिस्टम के थ्रू आपको पू-, पूरा ट्रेंड करेगी, प्लान कैसे दिखाना है, लीडरशिप कैसे करनी है, लोगों से बात कैसे करना है, कपड़े कैसे पहन के जाना है, आपको मीटिंग में क्या बोलना है, आपको किस तरीके से इनवाइट करना है, आपको आप अब जैसे होता क्या है, कोई भी व्यक्ति ज्वाइन करता है और जाकर के चार लोगों से कहा, भैया भैया, हम तो एक नेटवर्क मार्केटिंग कंपनी शुरू कर दी है, आप भी जुड़ जाओ। एक भी आईडी नहीं आने वाली है। तो आपको समझना होगा, ये सारी चीज़ एजुकेशन सिस्टम से जुड़े रहने से आपको जानकारी मिलेगी और सक्सेस मिलेगी। इसीलिए हम पर डे आपसे कहते हैं कि पर डे साढ़े सात से साढ़े आठ की मीटिंग को अटेंड करिए। पर डे जब भी भी ट्रेनिंग होती है अटेंड करिए। आप कोर बनिए, कोर। तो ये जो ये जो बात आती है, इससे सामने वाले को भरोसा होता है कि हाँ यार, हम भी सक्सेस हो जाएँगे। क्यों? क्योंकि कंपनी सक्सेस है, पाँच सालों से, छह सालों से चल रही है। वो पूरा कैरियर बताइए आप पाँच सालों में कि हमारी सर कंपनी की शुरुआत एक प्रोडक्ट से हुई, आज हमारे पास इतने प्रोडक्ट्स हैं। सर कंपनी ने इतना टूर कराया है, इतने विदेश टूर कराए हैं, इतने लोगों के जीवन में परिवर्तन आया है, इतने लोग साइकिल से चलते थे, मोटरसाइकिल से चलते थे, आज कार खरीद लिए हैं, इतने लोगों का पूरा लाइफ ट्रांसफॉर्म हो रहा है। तो ये कंपनी की सक्सेस, हमारी लीडरशिप आपको सक्सेस टीम आपको एजुकेट कर रही है। जिन लोगों को बोलने नहीं आता था आज स्टेज पे बोल रहे हैं भाई। जैसे हमें, हम तो अकाउंट्स में काम करते थे, हमने कभी पब्लिक का कोई काम ही नहीं किया। हम लोग तो केवल कंप्यूटर, फ़ाइल, अकाउंट्स इतने तक सीमित थे, लेकिन आज पब्लिक पे बात कर पा रहे हैं ना, तो ये सब कैसे सीखा? ये एजुकेशन सिस्टम ने हम सबको सिखाया। तो हम आप कोई भी बचपन से नहीं सीखे थे, करते करते सीखे। हम सीख करके ज्वाइन नहीं किए हैं, हमने करते करते सीखा है, पाँच सालों में सीखा है। वैसे आपको भी टाइम देना है, कंसिस्टेंसी लगा के लगातार बनाए रखनी है, बस लगे रहो लगे रहो लगे रहो, एक ही घंटा सही, पार्ट टाइम में ही, लेकिन अगर टिक जाएँगे तो एक एक बूंद पानी का वो अगर पत्थर पे गिरता जाता है तो भी पत्थर में गड्ढा बन जाता है, छेद हो जाती है, टूट जाता है। और यही बालू कैसे आता है? पानी के ही तो दबाव से बालू बना, ट्रके ट्रक बालू जा रही है। तो कहने का मतलब है कि पावर किसमें है? कंसिस्टेंसी में। तो आप लगिए, आइए मिल करके हम लोग तीन से पांच साल इसमें पार्ट टाइम में काम करते हैं और सफल होंगे। तो ये एक हो गया क्लोजिंग पार्ट। <coughs> दूसरा क्लोजिंग में आप इस पर भी बात कर सकते हैं कि जो आपकी आमदनी आती है वो रेट इनटू टाइम के वर्सेज आती है। रेट इनटू टाइम मतलब आपकी स्किल जैसी होती है वैसा आपका रेट होता है, और रेट को डिफाइन करता है मार्केट। आप ट्यूशन टीचर हैं तो आपकी क्वालिटी के आधार पर आपको रेट मिलता है कि भाई हम एक हजार रुपया ट्यूशन का देंगे, हम दो हजार रुपया ट्यूशन का देंगे, और आप जितने घंटे काम करेंगे उतने घंटे पैसे आएंगे। तो आपको पता है कि कोई भी व्यक्ति का रेट एक लिमिट से ज्यादा नहीं हो सकता और टाइम भी एक लिमिट से ज्यादा नहीं है। दिन भर में चौबीस ही घंटा है ना, दिन रात मिला के आप कितना काम करेंगे? दस बारह घंटे चौदह घंटे काम करेंगे, तो दस बारह चौदह घंटे में एक लिमिट में ही आमदनी करेंगे, कभी भी लग्जरियस लाइफ नहीं जी सकते। और वो भी टाइम वर्सेस मनी है, समय दिया तो पैसे आए, समय नहीं देंगे तो पैसे नहीं आएंगे। तो अगर आपने पूरा समय दे दिया पैसे कमाने के लिए तो जीवन को कब जियोगे भाई मेरे?
कब घूमोगे, कब इंजॉय करोगे? पैसे तो चलो बहुत कमा लिए, लेकिन कमा करके छोड़ के चले गए इस दुनिया को, तो फिर उस पैसे का इंजॉय तो आपने नहीं किया। तो क्या केवल बैल की तरह काम करने के लिए आए थे, खटने के लिए केवल आए थे कि जीवन को जीने के लिए आए थे? तो आपको ये फार्मूले से भी आप लोगों को क्लोजिंग कर सकते हैं। अगला एक फार्मूला पावर ऑफ डुप्लीकेशन का भी है, दो कि अगर आपने धीरे धीरे भी लगे रह गए, कंसिस्टेंसी के साथ लगे रह गए, किस बात की कंसिस्टेंसी? प्लान दिखाने की कंसिस्टेंसी जो आपके हाथ में है, रिटर्न आपके हाथ में नहीं है, क्योंकि गीता में कहा है ना, कर्मण्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन। जब कर्म आपके हाथ में है, कर्म प्रधान विश्व रचि राखा, तो जब कर्म प्रधान है तो केवल आप कर्म को ध्यान दें। लोग, हम लोग करते क्या है, हम लोग सोचते हैं अरे सर तीन प्लान दिखाए एक भी ज्वाइन नहीं हुआ। अरे यार ज्वाइनिंग को ध्यान में रखते हुए क्यों काम कर रहे हो? आपको बेस्ट प्लान के हिसाब से क्यों नहीं कर रहे कि मैं सर वो सामने वाला कहा ना गजब, आपने प्लान दिखाया सर मजा आ गया, ये सामने वाला जिस दिन बोलने लगे उस दिन आप सक्सेस हो, भले वो ज्वाइन ना करे। हम लोग जब शुरू में प्लान दिखाना शुरू किए थे और बाद में एक डेढ़ साल के बादों बाद में सामने वाला व्यक्ति ये बोलता था, खुद से बोलता था, रियल बता रहा हूँ, झूठ नहीं बोल रहा हूँ, वो कहता था कि देखो भाई हम तो नहीं करेंगे लेकिन आप जरूर सफल हो जाओगे, क्योंकि आपके प्लान दिखाने का तरीका बहुत अच्छा है, मुझे समझ आ गया, मुझे मजा आ गया। तो जब सामने वाला ये बोले ना कि आप सफल हो जाओगे तो समझ जाओ आप सफल हो जाओगे। जब आपकी टीम आपकी मांग करने लगे कि काजल मैम आप मेरा प्लान दिखा दीजिए, लोकेश जी आप चलो मेरे साथ, तब मेरा बिजनेस उठ जाएगा, ये जब डिमांड आने लगे फील्ड से तो समझ जाओ कि आप सफल हो जाओगे, क्योंकि कहीं ना कहीं आप में वो गुणवत्ता आ चुकी है जिस कारण से लोग आपको मांग रहे हैं, जिस कारण से लोग आपको पसंद करना शुरू कर रहे हैं। तो आप उसी को बताइए कि बस हमें टेक्निक्स, इसी टेक्निक को फॉलो करना है। अरे मैं तो लेट हो रहा हूँ, कोई बात नहीं, क्लोज करता हूँ जल्दी। तो पावर ऑफ डुप्लीकेशन आप दिखा सकते हैं, दो से चार, चार से आठ, आठ से सोलह, ये डुप्लीकेशन का पावर साल, दो साल, तीन सालों में आपके पूरे लाइफ को ट्रांसफॉर्म कर सकता है। इससे भी सामने वाला व्यक्ति की क्लोजिंग आप कर सकते हैं। अगला सवाल होता है कंपैरिजन ऑफ ट्रेडिशनल मार्केटिंग और नेटवर्क मार्केटिंग का भी आप कंपैरिजन दिखा सकते हैं कि ट्रेडिशनल मार्केटिंग में क्या-क्या चाहिए। ट्रेडिशनल मार्केटिंग में इन्वेस्टमेंट करना होगा my dear, पूंजी लगानी पड़ेगी, और नेटवर्क मार्केटिंग में पूंजी नहीं लगानी है। ट्रेडिशनल मार्केटिंग में निश्चित समय से सात बजे से रात आठ बजे तक, नौ बजे तक आपको काम करना होगा। नेटवर्क मार्केटिंग में निश्चित समय में बाउंडेड टाइम में नहीं काम करना है। नेटवर्क मार्केटिंग, ट्रेडिशनल मार्केटिंग में आपको भाड़ा देना होगा, ऑफिस रेंट देना होगा, यहाँ कोई ऑफिस रेंट नहीं देना है। वहां पे स्टाफ चाहिए आपको, यहाँ पे स्टाफ नहीं है आपके पास, आपको स्टाफ नहीं रखना है। वहां पे सैलरी देनी है, यहाँ पे सैलरी नहीं देनी है। मतलब ऐसे बहुत सारे कंपेरिजन्स हैं, आप उस कंपेरिजन को शो करेंगे तो इससे भी आप क्लोजिंग कर सकते हैं। एक्सपेंस पर मंथ चार्ट दिखा सकते हैं कि देखिए सर दो उन्नीस सौ बीस में जो एक रुपए लोग महीने खर्च करते थे, कमाते थे, एक रुपए महीने कमाते थे, वो मिडिल क्लास की जीवन जीते थे। 1940 में जो लोग 10 रुपए महीने कमाते थे, वो मिडिल क्लास में थे। 1960 में जो लोग 100 रुपए महीने कमाते थे, वो मिडिल क्लास में थे। 1980 में जो लोग एक हज़ार रुपए महीने कमाते थे, वो मिडिल क्लास में थे। और जो लोग 2000 में दस हज़ार रुपए महीने कमाते थे, वो मिडिल क्लास में थे। 2020 में जो लोग एक लाख रुपए महीने कमा रहे हैं, वो मिडिल क्लास में है। बात सच है कि नहीं? हाँ सर, सच है। तो जब हर 20 साल में वन ज़ीरो बढ़ रहा है, टेन टाइम बढ़ रहा है, तो क्या 2040 में 10 लाख नहीं आएगा? आने वाले 20 साल बाद आपको लाख रुपए भी, 10 लाख रुपए भी कम ही दिखाई देगा। तो ये एक्सपेंस चार्ट से आप बताइए, आपके पास कौन सा ऐसा ऑप्शन है कि आप आने वाले 20 साल बाद 10 लाख रुपए महीने कमाएँ, या आने वाले 3-4 सालों में आप लाख रुपए, डेढ़ लाख रुपए महीने पे आ जाएँ? तो नेटवर्क मार्केटिंग ऑप्शन है। What are you doing for health, एक कंक्लूजन इससे भी आप निकाल सकते हैं कि आप हेल्थ के लिए क्या कर रहे हो। तो हेल्थ भी कमाना पड़ता है, जैसे पैसा कमाना पड़ता है वैसे हेल्थ भी कमाना पड़ता है। इसका कमाने का मतलब होता है अर्न, अर्न मतलब E A R N, earn माने कमाना। ई फॉर होता है एक्सरसाइज, ए फॉर होता है एटीट्यूड, are for होता है रेस्ट और एन फॉर होता है न्यूट्रिशन। तो आपको भी सेहत कमाने के लिए इसी फार्मूले पे काम करना होगा, एक्सरसाइज भी करना होगा, पॉजिटिव एटीट्यूड भी रखना होगा, रेस्ट भी करना होगा, आराम भी करना होगा और न्यूट्रिशन सप्लीमेंट भी लेना होगा। आप सोचेंगे किसी एक के बगैर हम करें तो असंभव। आप न्यूट्रिशन नहीं लेंगे बीमार पक्का पड़ेंगे, क्योंकि 35 साल के बाद आपकी बॉडी को बहुत सारे चीजों की गैप हो रही है, उस गैप को फुलफिल करना होगा। तो आप इस पर भी क्लोजिंग कर सकते हैं। तो इस तरीके से धन्यवाद आप लोगों का। आप लोगों ने, आप लोगों को मैंने अभी ये इस बात को बताया।